नमस्कार बच्चों, आज मैं कक्षा तृतीय को पाठ नौ पढ़ाने जा रही हूँ। पाठ का नाम है जंगल की आज़ादी, पाठ नौ, पाठ प्रवेश। प्रस्तुत कविता में बताया गया है कि आज़ादी से जीने का हक केवल मनुष्य को ही नहीं, अपितु जंगल के, जंगल में रहने वाले हर जानवर को है। जंगल में भी खुशियाँ छाई, आज़ादी का दिन आया, हँसी खुशी और बड़े चाव से सबने वन को खूब सजाया। इसमें कवि ये कहना चाहता है कि आज जंगल में भी खुशियाँ छाई हुई है, सब लोग आज़ाद, आज़ादी का दिन आया है, जंगल में भी लोग आज़ादी का दिन मना रहे हैं। हँसी खुशी और बड़े चाव से सबने वन को खूब सजाया, सब हँसी खुशी आपस में मिलकर सबने वन जंगल को खूब से अच्छे से उसको सजाया है। बंदर मामा ने सुंदर सा ऊँचा मंच बनाया, कोर कोयल मोर पपैये ने पपीहे ने मिलकर राष्ट्रगान था गाया। बंदर मामा ने एक बहुत ऊँचा सुंदर सा स्टेज बनाया है, जैसा हम पंद्रह अगस्त को बनाते हैं, छब्बीस जनवरी को बनाते हैं, वैसा ही कोयल मोर पपीहे ने मिलकर राष्ट्रगान था गाया। जैसे हम लोग राष्ट्रगान गाते हैं, वैसे ही कोयल मोर पपीहे सबने मिलकर राष्ट्रगान गाया था। वन राजा ने ली सलामी, झंडा भी फहराया, आज़ादी हेतु मर मिटने का सबको पाठ पढ़ाया। वन राजा ने सलामी ली। इसमें वन राजा, हमारे स्कूल में सलामी कौन लेता है? प्रिंसिपल मैम। वैसे ही वन सर लेते हैं, प्रिंसिपल मैम लेती है, वैसे ही यहाँ पे वन राजा ने सलामी ली है, झंडा भी फहराया है और आज़ादी हेतु मर मिटने का सबको पाठ पढ़ाया और आज़ादी के लिए, अपने देश के लिए मर मिटने का सबको पाठ पढ़ाया है। कदम ताल से ताल मिलाकर बजे बैंड सहनाई, ढोलक बोली ताक दिना दिन नाच उठा लोमड़ भाई। ताल से ताल मिलाकर, कदम से कदम मिलाकर सबने बैंड और सहनाई बजाई है। ढोलक बोली, ढोलक भी बोली है ताक दिना दिन, ढोलक के ऊपर लोमड़ भाई नाच रहा है। हाथी भालू और गिलहरी खुश खुश दिखते सारे, देश की खातिर मिट जाएँगे गूंज रहे थे नारे। हाथी भालू गिलहरी सारे जंगल के जानवर बहुत खुश हो रहे थे और देश के खातिर मर मिट जाएँगे यही नारे सब लगा रहे थे। जोर जोर से ये देश के खातिर मर जाएँगे मिट जाएँगे यही सब नारे लगा रहे थे। ढोल बतासे बंटी मिठाइयाँ सबने जी भर खाई, एक बनेंगे नेक बनेंगे शपथ हमें है भाई। शपथ का मतलब कसम। ढोल बतासे ढोल बज रहे थे, बतासे बंट रहे थे, मिठाइयाँ बंट रही थी, सबने जी भर कर सब लोग भर भर पेट भर भर के खा रहे थे। एक बनेंगे नेक हम सब भारतवासी एक है, यही नारा गूंज रहा था। एक बनेंगे नेक बनेंगे, हम सब अच्छा कार्य करेंगे, इंस, अच्छे इंसान बनेंगे और हमें ये कसम है भाई, हमें देश के ये जैसे हम लोग आज़ादी का जश्न मनाते हैं वैसे ही जंगल के लोग आज़ादी का जश्न मना रहे थे। अब इसका अभ्यास कार्य, सही उत्तर के सामने राइट लगाइए। ढोलक पर कौन नाच रहा था? लोमड़ भाई।
मिठाइयाँ किसने खाई? सबने। वन राजा ने ली सलामी। अब ये प्रश्न नंबर तीन है, कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। ये आपको गृह कार्य करना है, ये इस कविता की पंक्तियों को आपको पूरा करना है। अब आता है भाषा ज्ञान। वाक्य बनाने हैं। जंगल जंगल में खुशियाँ छाई है, आज़ादी आज़ादी का दिन आया है, शपथ, सबने देश के लिए मर मिटने की शपथ ली, मिठाई, जंगल में मिठाई बांटी गई। पर्यायवाची शब्द लिखिए, हाथी, गज, नाग, मोर, मयूर, सारंग, आज़ादी, मुक्ति, स्वाधीनता, चाव, उमंग, अनुराग। प्रश्न नंबर तीन, दिए गए क्रिया शब्दों के सही रूपों को खाली स्थान भरिए। मुझे पुस्तक पढ़ना अच्छा लगता है। पेड़ पर तोता बैठा है। दर्जी कपड़े सीलता है। झरना गिरता है और नदी बहती है। बच्चा भूख से रोने लगा। पाठ में से पांच संज्ञा शब्द चुनकर लिखिए। कविता, जंगल, कोयल, झंडा, मिठाई। अब आपको ये कार्य आपकी कॉपी के अंदर करना है। लेखनी एकदम सुंदर लेखनी के अंदर आपको ये कार्य करना है। पहले पाठ नौ, जंगल की आज़ादी, श्रुतलेख जो आपको तीन बार करने हैं। जंगल, फहराया, आज़ादी, मंच, राष्ट्रगान, मिठाइयाँ, सलामी, शपथ, ढोलक, ऊंचा। शब्दार्थ किताब की पेज नंबर बासठ पर है, जो आपको अपनी कॉपी में करने हैं। एक या दो शब्दों में उत्तर। जंगल के लोगों ने किसे सजाया था? वन को। प्रस्तुत कविता किस पर आधारित है? आज़ादी पर। आज़ादी का दिन किसके लिए आया था? सभी जानवरों के लिए। अब आते हैं प्रश्न उत्तर। जंगल में खुशियाँ क्यों छाई हुई थी? जंगल के जानवर आज़ादी के दिन का उत्साह मना रहे थे, इसलिए जंगल में खुशियाँ छाई थी। प्रश्न नंबर दो, बंदर मामा ने मंच क्यों बनाया था? बंदर मामा ने राष्ट्रगान गाने के लिए मंच बनाया था। प्रश्न नंबर तीन, वनराज ने सलामी लेते समय कौन सा पाठ पढ़ाया? वनराज ने आज़ादी के लिए अपनी जान देने का पाठ पढ़ाया। प्रश्न नंबर चार, नारे किसके खातिर गूंज रहे थे? उत्तर, देश के लिए मर मिटने के नारे गूंज रहे थे। प्रश्न नंबर पाँच, जंगल में क्या क्या बंटा और क्यों? जंगल में मिठाइयाँ और बतासे बांटे गए थे क्योंकि सब आज़ादी का जश्न मना रहे थे। धन्यवाद।